हेलो जय हिंद दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Electrician से संबंधित 30 क्वेश्चन जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। यदि कोई भी आप एग्जाम देते हैं Electrician से संबंधित तो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन है। इसमें दोस्तों आपको 30 क्वेश्चन कवर करके बताया गया है। अगले वीडियो में और 30 क्वेश्चन आपको प्रोवाइड किए जाएंगे, अर्थात ये वीडियो आपका पार्ट वन है, पार्ट टू आपको जल्दी प्रोवाइड कर दिया जाएगा। तो वीडियो को देखते रहिए अंत तक, और कोई भी आपको डाउट हो कोई भी क्वेश्चन में तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और साथ ही साथ दोस्तों यदि आप हमारे यूट्यूब चैनल से नहीं जुड़े हैं तो सब्सक्राइब बटन को क्लिक करके बेल आइकन को प्रेस करें, ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो लेके आऊँ तो आपके पास उसका नोटिफिकेशन पहुँचता रहे, ठीक है। तो चलिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर वन से शुरू करते हैं। जैसे मैंने पॉइंट के रूप में बनाया है और वन लाइनर क्वेश्चन के रूप में है ये क्वेश्चन। जैसे पहला क्वेश्चन है कि बल्ब का प्रकाशित होना विद्युत धारा के किस प्रभाव का एक उदाहरण है। तो ये दोस्तों है ऊष्मीय प्रभाव। क्या? ऊष्मीय प्रभाव, ठीक। तो ये हमारा ये ऊष्मीय प्रभाव राइट आंसर आएगा। अगला क्वेश्चन है कि नट बोल्ट जोड़ने के लिए प्रयोग की जाने वाली वेल्डिंग विधि है। तो जो परीक्षण वेल्डिंग विधि होती है ये नट बोल्ट जोड़ने के लिए सबसे उत्तम विधि होती है, ठीक है। तो ये हमारा ऑप्शन, ये जो ऑप्शन के रूप में नहीं दिया है लेकिन ये आपका सही आंसर आ जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि प्रदीप्ति कोण जिसे ल्यूमिनस फ्लक्स की मात्रा क्या होती है। तो ल्यूमिनस फ्लक्स का जो मात्रक होता है वो ल्यूमेन होता है, ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन है 230 वोल्ट एसी स्रोत पर निम्न वोल्ट बल्बों की रेडी के लिए 6.3 वोल्ट वोल्टता के कितने बल्ब लगाए जाएंगे, ठीक है। 230 वोल्ट है तो एसी स्रोत पर निम्न वोल्टेज बल्बों की जो पूछ रहा है कि जो कड़ी लगाई गई है वो 6.30 वोल्ट में के कितने बल्ब लगाए गए हैं, तो 37 बल्ब लगाए जाएंगे, ठीक है। आप इसे ध्यान में रखिएगा। अगला क्वेश्चन है कि मरकरी वाष्प लैंप की औसत आयु क्या होती है। तो जो मरकरी वाष्प लैंप होती है जो उसकी औसत आयु होती है 3000 घंटे होती है। कितना? 3000 घंटे। आप इसे ध्यान रखिएगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन है। तो 3000 घंटे जो होगा ये हमारा सही आंसर आ जाएगा। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। देख सकते हैं यहाँ पर क्वेश्चन नंबर दिया गया है। अगला, विद्युत स्टोव का उष्मक तंतु किस पदार्थ का की चकती और स्थापित की जाती है। देखिए क्वेश्चन आपसे क्या पूछ रहा है कि विद्युत स्टोव का उष्मक तंतु किस पदार्थ की चकती में स्थापित किया जाता है। तो जो चीनी मिट्टी होता है उस पदार्थ का बना होता है। तो जो चीनी मिट्टी इसमें दिया गया है ऑप्शन, ये ऑप्शन हमारा सही आंसर आ जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि विद्युत केतली की वोल्टेज सामान्यतः होती है, जो विद्युत केतली है उसमें जो वोल्टेज होते हैं सामान्यतः 350 वाट, ठीक है। तो ये हमारा 350 सही होगा। अगला क्वेश्चन है कि एसी को डीसी में परिवर्तित करने के लिए न्यूनतम कितने डायोड चाहिए। तो जो एसी को डीसी में परिवर्तित करने के लिए मात्र एक डायोड को आवश्यकता होती है। तो हमारा ये ऑप्शन ए सही होगा।
अगला क्वेश्चन है, होल्स की बहुलता वाला अर्धचालक पदार्थ कहलाता है, तो ये पी पदार्थ, ठीक है, पी पदार्थ होल्स की बहुलता वाला चालक कहलाता है, ध्यान रखिएगा। अगला है, वोल्टता रेगुलेटर परिपथ में प्रयोग किए जाने वाला डायोड है, तो जो वोल्टता रेगुलेटर परिपथ में प्रयोग किए जाने वाला जो डायोड है उसे जीनर डायोड के नाम से जाना जाता है। तो मैंने इसमें दर्शाया भी है कि जीनर डायोड जो है ये रेगुलेटर परिपथ में प्रयोग किए जाने वाला डायोड है, वो भी क्या, वोल्टता रेगुलेटर परिपथ में। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, दिया है कि वर्तमान इन्वर्टर में कौन सी किस्म का ट्रांजिस्टर आमतौर पर प्रयोग किया जाता है। तो वर्तमान इन्वर्टर में कौन सी किस्म का ट्रांजिस्टर आमतौर पर प्रयोग किया जाता है, तो जो मोस मोसफेट होता है ये जो इसमें प्रयोग किया जाता है इन्वर्टर में, ठीक है, तो आप ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन है कि एन प्रकार का अर्धचालक होता है, तो जो मुक्त इलेक्ट्रॉन होते हैं, फ्री इलेक्ट्रॉन, उसमें की बहुलता वाला जो होता है ये एन प्रकार का अर्धचालक होता है, ठीक है, ध्यान में रखिएगा आप। अगला है, अगला क्वेश्चन है कि पूरक समिति प्रवर्धक, ठीक है, परिपथ में कौन से दो ट्रांजिस्टर प्रयोग किए जाते हैं। जो पूरक सममिति प्रवर्धक है उसमें पूछ रहा है कि जो परिपथ होता है उसमें कौन से दो ट्रांजिस्टर प्रयोग किए जाते हैं, तो उसमें एन पी एन और पी एन पी यहाँ पर दिया गया है। पी एन पी और एन पी एन जो दो ट्रांजिस्टर है ये पूरक समिति प्रवर्धक परिपथ में प्रयोग किए जाते हैं ये दो ट्रांजिस्टर, तो इसे आप ध्यान में रखिएगा। अगला है दिक् परिवर्तक ब्रशों के लिए पदार्थ सामान्य रूप से होता है, तो ये कार्बन पदार्थ का बना होता है, ठीक है, आप इसे ध्यान में रखिएगा। जो दिक् परिवर्तक ब्रशों के लिए पूछ रहा है तो ये कार्बन ब्रश पर बना होता है, तो ये हमारा कार्बन आपको इंडिकेट करके दिखा देते हैं, ये कार्बन यहाँ पर लिखा है, ये आपका सही आंसर आ जाएगा, ठीक है। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर अगला है कि विद्युत तापक के तार सामान्य रूप से किसके बने होते हैं। जो विद्युत तापक के तार होते हैं वो नाइक्रोम के बने होते हैं। बहुत ही इजी क्वेश्चन है दोस्तों। इस वीडियो में 30 क्वेश्चन कवर किए गए हैं, जो आपको लास्ट क्वेश्चन आपको बताना होगा कि इसका आंसर क्या होगा। मैंने लास्ट में एक क्वेश्चन दे रखा है, आपको उस क्वेश्चन को बताना होगा कि इसका आंसर क्या आएगा, ठीक है। तो आप क्वेश्चन को ध्यान से देखिएगा। यहाँ पर क्वेश्चन अगला है कि चुंबकीय गुंजन किसके कारण उत्पन्न होती है। तो जो चुंबकीय गुंजन है वो चुंबकीय बलों के कारण उत्पन्न होती है, ठीक है। ये इसका रीजन है चुंबकीय बलों का गुंजन करने का, चुंबकीय बलों के कारण ही वो उत्पन्न होती है। अगला है, जब अस्थायी चुंबक दो टुकड़ों में टूट जाता है तो प्रत्येक टूटे टुकड़ों में से एक दक्षिणी ध्रुव तथा दूसरी ओर उत्तरी ध्रुव वो, वो आ जाता है, ठीक है। तो ये हमारा ये पूरा एक स्टेटमेंट के रूप में है कि जब अस्थायी चुंबक दो टुकड़ों टुकड़ों में टूट जाता है तो प्रत्येक टूटे टुकड़ों में से एक दक्षिणी ध्रुव तथा दूसरी ओर उत्तरी ध्रुव हो जाता है। तो हमारा ये एक स्टेटमेंट के रूप में है, आप इसे ध्यान में रखिएगा। अगला है कि एयर सर्किट ब्रेकर, ठीक है, एयर सर्किट ब्रेकर आग को बुझाने के लिए प्रयुक्त किया जाता है तो उसमें हम एयर का प्रयोग करते हैं। किसका? एयर का, अर्थात वायु का प्रयोग करते हैं। तो यहाँ पर आपको आंसर के रूप में दिया गया है एयर का। ठीक है, अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। अगला क्वेश्चन है, देख सकते हैं आप, दिया है कि विद्युत वितरण प्रणाली में प्रयोग किया जाता है तो स्टार संयोजन का प्रयोग किया जाता है। विद्युत वितरण प्रणाली में स्टार संयोजन का प्रयोग किया जाता है। अगला है कि विद्युत उत्सर्जन बत्तियों में प्रकाश उत्पन्न होता है तो जो कैथोड किरण उत्सर्जन द्वारा, इसमें विद्युत उत्सर्जन बत्तियों में जो प्रकाश उत्पन्न होता है वो कैथोड किरण उत्सर्जन के द्वारा उत्पन्न होता है। ठीक है, तो ये आपका हो जाएगा आंसर। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, सोडियम वाष्प उत्सर्जन की बत्ती का रंग होता है तो पीला होता है। कैसा होता है? पीला होता है, ध्यान में रखिएगा। अगला है क्वेश्चन कि प्रकाश का रंग किस पर निर्भर करता है? तो प्रकाश का रंग किस पर निर्भर करता है? तो तरंग दैर्ध्य पर निर्भर करता है प्रकाश का रंग। अगला क्वेश्चन है, वोल्टेज फॉलोअर किसे कहते हैं? तो कॉमन एमीटर को हम वोल्टेज फॉलोअर के नाम से भी जानते हैं। ठीक है, अगला क्वेश्चन है कि यदि एसी लाइन में 8 से 10 इंडक्शन मोटर संयोजित हो तो पावर फैक्टर होगा, तो उस समय पावर फैक्टर, पावर फैक्टर उस समय लैगिंग होगा। ठीक है, ध्यान में रखिएगा, उस समय पावर फैक्टर लैगिंग होगा। अगला है कि चांदी, सोना, परिपथ, जस्ता तथा पारा ये प्रतिचुंबकीय के अंतर्गत आते हैं। ध्यान में रखिएगा, चांदी, सोना, बिस्मित, जस्ता तथा पारा ये प्रतिचुंबकीय के अंतर्गत आते हैं। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। अगला क्वेश्चन है कि स्वतः प्रेरकत्व एवं सह प्रेरकत्व का मात्रक क्या है? तो जो स्वप्रेरकत्व एवं स्वप्रेरकत्व का मात्रक जो होता है वो होता है हेनरी। क्या होता है? हेनरी होता है। आप इसे ध्यान में रखिएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन है कि यदि कार्बन प्रतिरोध के अंकित पट्टियों का रंग क्रमशः पीला, बैगनी, ध्यान में रखिएगा पीला पहले पूछ रहा है, उसके बाद बैगनी, नारंगी व चांदनी हो जाए तो उसका प्रतिरोध का मान होगा तो उस समय सैंतालीस किलो ओम प्लस दस प्रतिशत होगा। ठीक है, आप इसको लगाकर देख भी सकते हैं, इतना ही आंसर आ जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन है कि एक फैरेड कितने ई एस यू के बराबर होता है? तो एक फैरेड बराबर होता है नौ गुणे टेन टू पावर ग्यारह। ठीक है, कितना होता है? नौ गुणे टेन टू पावर ग्यारह ई एस यू के बराबर होता है। अगला है कि किसी ट्रांसफार्मर की लपेटे अर्थात वाइंडिंग किस पर प्रकार से संबंधित रहती है? तो ये प्रेरित विधि से लपेटी जाती है। ठीक है, तो ये प्रेरित विधि से इससे संबंधित भी दर्शाती है। अगला है कि जिस पात्र में वैद्युतिक अपघटन की प्रक्रिया संपन्न हो जाती है वो क्या कहलाता है? तो वो वोल्ट मीटर कहलाता है। दोस्तों अगला क्वेश्चन है, अर्थात आपके लिए जो क्वेश्चन मैंने कवर किया है वो क्वेश्चन है, आप ध्यान से सुनिए कि ट्रांसफार्मर की प्राइमरी वाइंडिंग है, ट्रांसफार्मर की प्राइमरी वाइंडिंग क्या है, इसका आंसर आपको बताना है। ऑप्शन आपके सामने दे सकता हूँ। जैसे पहला ऑप्शन है कि केवल लैगिंग पावर फैक्टर पर, सॉरी ट्रांसफार्मर की प्राइमरी वाइंडिंग है। ऑप्शन नंबर ए हमेशा लो वोल्टेज वाइंडिंग पर, बी ऑप्शन हमेशा high voltage winding, C option low voltage या हाई वोल्टेज वाइंडिंग हो सकता है, और डी ऑप्शन उपयुक्त में से कोई नहीं। ठीक है, तो इसमें कौन सा सही होगा, ध्यान से पहले क्वेश्चन को आप समझ लीजिए। क्वेश्चन है कि ट्रांसफार्मर का प्राइमरी वाइंडिंग है, ऑप्शन आपके सामने दर्शाता हूँ। ऑप्शन ए है कि हमेशा low voltage winding, B option है हमेशा high voltage winding, C option है लो वोल्टेज या हाई वोल्टेज वाइंडिंग हो सकता है, और डी ऑप्शन है उपयुक्त में से कोई नहीं। तो इनमें से कौन सा ऑप्शन सही होगा? दोस्तों ये क्वेश्चन मैंने आपको केवल मुंहजबानी बताया है और मुंहजबानी इसका ऑप्शन भी बताया है। देखते हैं कितने लोग इसका आंसर कमेंट बॉक्स में बताते हैं। ठीक है, तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।